फ्रेंड्स, ये मैंने दो उबले हुए आलू कल बॉयल करके फ्रिज में रख दिए थे, आज यूज़ कर रही हूँ। इनका हम छिलका हटा देंगे। ये आलू मैंने कल बॉयल किए थे और फ्रिज में रख दिए थे, एक दिन पूरा फ्रिज में पड़े थे। अब इन आलूओं को हम मैश करेंगे। मैश करें या ग्रेट करें, आलू में एक भी टुकड़ा या चंक नहीं रहना चाहिए, गुठली नहीं रहनी चाहिए, वरना आपकी फिंगर्स नहीं बनेंगी सही से। तो आलू को अच्छे से मैश करें, आप चाहे हाथों से इसे मैश करें, गूंद लें आलूओं को अच्छे से, अच्छे से मसल लें ताकि ये नरम हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे नमक हस्बे ज़ायका और अब हम इसमें डालेंगे वन बाय फोर टीस्पून काली मिर्च, एक चौथाई वन बाय एट टीस्पून काली मिर्च, सॉरी वन बाय एट टीस्पून काली मिर्च है। नमक और काली मिर्च डाल दिया। अब हम इसमें डालेंगे एक से डेढ़ टेबल स्पून मैदा, एक से डेढ़ टेबल स्पून दूध, दूध भी एक से डेढ़ टेबल स्पून जितना, मैद भी मैदा भी एक से डेढ़ टेबल स्पून जितना, सबको अच्छे से मिलाएंगे। मैदा, दूध, नमक, काली मिर्च, आलू आलू इन सबको अच्छे से मिलाएं। ये जो आलू है चिपचिपा सा होना चाहिए, चिपका सा होना चाहिए। ये जैसे अच्छे से मसल लें हाथों से। ये देखें हाथों में चिपक रहा है, बिल्कुल ऐसा होना चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा ना पतला, बिल्कुल चिपकना चाहिए, इस तरह से होना चाहिए। पाइपिंग बैग लें, उसमें ये आलू डाल दें, आलू डाल देंगे हम पाइपिंग बैग में सारे। अगर पाइपिंग बैग नहीं है कि दूध की थैली ले लें और फिर उसमें डाल के एक साइड से एंड काट के और आप फिंगर्स बना लें। तो ये मैंने पाइपिंग बैग में डाल दिया, पूरा हाथों वाला भी मैं निकाल रही हूँ, मेरे हाथ बिल्कुल साफ़ हैं। तो ये देखें इस तरीके से हम पाइपिंग बैग में फिल करेंगे और अब हम पाइपिंग बैग की नीचे की एंड काटेंगे, पूरा नीचे तक पुश करें, पुश करें इसे, पाइपिंग आलू को नीचे पुश करते जाएं पाइपिंग बैग में। अब हम पाइपिंग बैग को किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। मैंने यूँ ट्रायंगल शेप में कट किया है पाइपिंग बैग की एंड को, आप चाहें तो इसे स्टार शेप में भी कट कर सकते हैं। अब हम आलू को थोड़ा नीचे करेंगे। तेल बहुत गर्म है, धुएंदार तेल है, तेल बहुत गर्म होना चाहिए, धुएंदार गर्म। और फिर उसमें हम फिंगर्स डालेंगे। याद रहे आलू बॉयल किए हुए हैं, हाथों से फिंगर्स को तोड़ते जाएंगे। ये देखें, अगर हाथों से मुश्किल लगे तो सीज़र से तोड़ते जाएं, ड्रॉप करें फिर सीज़र से तोड़ते जाएं आलू को। ये देखें हाथों से ज़्यादा इजी है करना, तो आप मैं सजेस्ट करूँगी आप हाथों से करें। और अब हम इसे गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पे कुकिंग करनी है, याद रहिए तेल बहुत गर्म होना चाहिए वरना आपके आलू नीचे चिपक जाएंगे और सही से नहीं पकेंगे या तो टूट जाएंगे। अगर अब हम इन्हें पलट देंगे थोड़ी देर के बाद। गोल्डन ब्राउन फ्राई करना है, दोनों साइडों से ये पक गए हैं, इन्हें निकाल लेते हैं और दूसरे पका लेते हैं। अब मैं कैंची से काट करके आपको दिखा देती हूँ। ये देखें कितने अच्छे पके हैं हमारे फिंगर्स। मैं कैंची से कट कर रही हूँ, ये देखें दूसरा डाला, फिर कैंची से कट किया। कैंची से कट करें, सीज़र से या फिर आप हाथों से तोड़ते जाएं इस तरीके से, किसी भी शेप में बनाएं जो आपको इजी लगे। मैंने फिंगर्स बनाई है। तेल बहुत गर्म होना चाहिए, गोल्डन ब्राउन करना है। आलू पका हुआ है, सिर्फ हमें इसे कलर देना है और थोड़ा मैदे को पकाना है, इसीलिए कुकिंग हाई फ्लेम पे करेंगे और लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए उसी वक्त निकाल लें। ज़्यादा डार्क रेड ना करें वरना कड़वा टेस्ट आएगा। लाइट गोल्डन ही सही है। तेल बहुत गर्म है, हाई फ्लेम पे गर्म है। फिंगर्स को यूँ ड्रॉप करते जाएं तेल में, किसी भी शेप में आप फिंगर्स बनाते जाएं और तेल में ड्रॉप करते जाएं और इसे गोल्डन ब्राउन फ्राई करें। पहले इसे ना पलटें, जब ये थोड़े ऊपर आ जाएं सरफेस पे और किनारा नीचे छोड़ दे, ऊपर तैरने लगे, तभी आप इसको पलटें और फिर ये पक गए, इन्हें भी हम निकाल लेते हैं। तो thank you for watching. Last में मैं आपको इसकी क्रिस्पीनेस की आवाज़ सुनाऊंगी, तो लास्ट तक देखें। Thank you for watching.